हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बनाने वाले हैं साड़ी स्टाइल डिज़ाइनर ड्रेस। इसके लिए मैंने ऊपर के लिए ये दो मीटर फैब्रिक लिया है। आप अगर डेढ़ मीटर लेंगे फिर भी आपका हो जाएगा। और ये मैंने नीचे के लिए जॉर्जेट फैब्रिक लिया है, ये मैंने ट्वेल्व मीटर लिया है और अस्तर मैंने ये पाँच मीटर लिया है। तो इस तरह से हमने ये टोटल फैब्रिक लिए हैं थ्री। तो ये ऊपर वाला जो मेन फैब्रिक है हमारा, उसको मैंने सिंपल तरीके से एक साइड से कट करके रख लिया है, फोर फोल्ड करके। उधर इधर की साइड हमारी बंद साइड है, तो ऊपर से हम गले की विड्थ मार्किंग कर लेंगे। विड्थ मैंने थ्री इंच ली है और लेंथ मैं यहाँ पे सिक्स इंच लूँगी। तो यहाँ पे सिक्स इंच पे मार्किंग करते हुए हम इसके गला आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग ड्रॉ कर सकते हैं। मैं वी शेप बना रही हूँ। यहाँ पे हम शोल्डर ले लेंगे। शोल्डर मैंने थ्री इंच के लिए हैं। आर्मोल मैं यहाँ पे सिक्स इंच के मार्किंग कर लूँगी। लेंथ मैंने आर्मोल की सिक्स इंच ली है, तो यहाँ पे आर्मोल मार्किंग करते हुए हम नीचे से विड्थ भी ले लेंगे और शोल्डर से हाफ इंच डाउन करते हुए आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। अब हम अपने गले का शेप दे देंगे। गला मैं यहाँ पे वी शेप का बना रही हूँ। फ्रंट और बैक का दोनों का एक सा मैंने गला रखूँगी, पीछे का थोड़ा बड़ा रखूँगी। तो यहाँ विड्थ है इसकी इलेवन इंच और हमें लेंथ लेनी है। लेंथ हमें यहाँ पे इसकी फिफ्टीन इंच लेंथ लेनी है। तो इस तरह से मार्किंग करने के बाद हम जितना हमारा नीचे से एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट कर देंगे और नीचे से लेंथ एक एक इंच विड्थ कम करते हुए इस तरह से हम जो तिरछी लाइन है वो ड्रॉ कर देंगे। और आगे से हमने आर्मोल भी आगे के लिए हाफ इंच इतने गहरे कर दिए हैं, ड्रॉ कर दिए हैं। अब यहाँ पे जो नीचे वाला पार्ट है उसको हम कट कर कर, कर देंगे और यहाँ से आर्मोल वाला पार्ट भी हम कट करके हटा देंगे। शोल्डर कट कर लेंगे और अपना गला भी हम कट कर लेंगे। तो यहाँ से हम शोल्डर कट कर लेंगे। शोल्डर के बाद ये गला भी हमारा कट हो चुका है। इस तरह से हम एक पार्ट इसको निकालेंगे और इसके हम पहले आर्मोल कट कर लेंगे। जो हाफ इंच हमने गहराई दी थी फ्रंट के लिए, उसकी हम इस तरह से रखते हुए आराम से और यहाँ पे कट कर लेंगे। अब बैक वाला मैं, बैक वाला जो पार्ट है हमारा टॉप पार्ट का, उसका मैं पीछे वाला गला दो इंच यहाँ पे बड़ा कर लूँगी। तो यहाँ पे दो इंच पे मार्किंग करते हुए हम यहाँ पे हम, मैंने दो इंच बड़ा कर लिया है। अब हमें इसकी स्लीव्स कट करनी है। इसकी गले की पट्टी वगैरह हमें कोई भी कट नहीं करनी है। तो यहाँ मैंने स्लीव्स के लिए फोर फोल्डेड फैब्रिक लिया है। लेंथ हम यहाँ पे फुल रखेंगे तो इसके लिए मैंने ट्वेंटी टू इंच ली है और विड्थ इसकी मैंने टेन इंच ली है। तो आगे से हम इस तरह से मार्किंग कर लेंगे सेवन इंच पे और यहाँ से हम स्लीव्स का शेप दे देंगे आगे से, क्योंकि आगे से हम एकदम कलाई के लिए बना रहे हैं तो जितनी भी आपकी कलाई हो उसके ही मेज़र के अकॉर्डिंग आप आगे की मोहरी का माप रखें, मेजर रखें। तो इसलिए हम इसको स्लीव का शेप देते हुए इसको हम कट कर लेंगे। तो यहाँ हम कट कर लेंगे और इसकी जहाँ से हमने तिरछी लाइन ड्रॉ की थी स्लीव्स के लिए, वहाँ से भी हम कट कर लेंगे। तो इस तरह से हम स्लीव्स ही हमारी कट हो चुकी हैं। अब हमें इसका नीचे का घेरा कट कर लेना है तो इसको हम सेट कर लेंगे बराबर से। काफ़ी थिक हमारा फैब्रिक है ये। तो ये हमारी स्लीव्स कट हो चुकी है। अब हमें अपने जॉर्जेट वाला फैब्रिक लेना है। तो जो जॉर्जेट फैब्रिक हमारा ट्वेल्व मीटर था, इससे मैंने ढाई मीटर फैब्रिक निकाल लिया है अलग टॉप पार्ट में ऊपर पल्लू ऐड करने के लिए। तो बाकी का जो फैब्रिक था उसको मैंने इस तरह से फोल्ड फोल्ड करके रख लिया है और मैंने टॉप पार्ट का एक पीस लिया है जिसको हम फोर फोल्ड करके उसकी विड्थ नाप लेंगे। तो विड्थ उसकी साढ़े पाँच इंच है, यानी फाइव पॉइंट फाइव इंच। तो यहाँ पे हम फाइव इंच ले लेंगे। तो यहाँ ऊपर एक साइड से हम गोलाई मार्किंग कर लेंगे इस तरह से। यहाँ हमने गोलाई दे दी है। तो यहाँ पे गोलाई देते हुए हम यहाँ से ऊपर से लेंथ मार्किंग कर लेंगे। ये हमारा फोर फोल्डेड फैब्रिक रखा है। तो ये इसके हम जब फोर पार्ट इसके कट कट के हमारे रेडी होंगे तो ये मैं डबल सर्कल वाला बना रही हूँ, बहुत ही हैवी सर्कल वाला। तो यहाँ से हम फोर्टी वन इंच इसकी लेंथ ले लेंगे। टोटल फोर्टी वन ही इंच इसकी लेंथ आ रही थी तो मैं पूरी लेंथ यहाँ पे ले रही हूँ। और इसी तरह ऊपर से इंची टेप बढ़ाते हुए यहाँ पे आगे मार्किंग कर लेंगे हम। अपना मैंने चारों तरफ़ से और बीच में पिन से इस फैब्रिक को मैंने पिन अप कर लिया है, जिससे कि हमारी लेयर इधर उधर नहीं होगी। तो इसलिए हमें इसको इधर उधर खिसकाने में बहुत ही आसानी होगी, हमारा फैब्रिक ऊपर नीचे नहीं होगा। तो इसलिए हम यहाँ पे लेंथ मार्किंग करते जाएँगे, फैब्रिक को आगे बढ़ाते जाएँगे। तो इस तरह हमें इसकी लेंथ मार्किंग कर लेनी है फोर्टी वन इंच और इसकी कटिंग कर लेंगे नीचे से और ऊपर से बराबर। तो ये हमारा लेंथ हमने मार्किंग कर ली है, अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो नीचे से हम इसको कट कर लेंगे।
और फिर हम ऊपर से भी कट कर लेंगे। तो यहाँ से नीचे से हम पूरा कट कर लेंगे। तो इस तरह से इसके हमारे फोर पार्ट्स कट के रेडी हुए हैं। इस तरह से हमारे इसे फोर पार्ट्स कट के रेडी हुए हैं। दो फ्रंट के पार्ट हैं, दो बैक के सर्कल में। तो हम दो दो पार्ट को जॉइंट कर लेंगे। एक एक पार्ट हम बना लेंगे फ्रंट और बैक का। पिन को हम निकाल लेंगे, ऊपर से भी हमने कट कर लिया है। पिन को मैंने निकाल लूँगी और इस तरह से ये हमारे फोर पार्ट निकले हैं। मैं बहुत ही हैवी घेरा घेरा वाला बना रही हूँ। अगर आप वन ही सर्कल वाला बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आप सात, साढ़े सात मीटर फैब्रिक जॉर्जेट वाला ले सकते हैं। अब मैंने ये अस्तर भी कट कर लिया है, उसी के हिसाब से मैंने कमर भी फाइव इंच ली है और लेंथ मैंने थर्टी एट इंच अस्तर की ली है। और नीचे कपड़ा हमारा कम पड़ रहा था, उसके लिए मैंने इस तरह की स्ट्रिप कट कर ली है। स्ट्रिप को हमें इस तरह से सिंपल तरीके से रख के नीचे से जॉइंट कर लेना है। अब हमने टॉप पार्ट के लिए अस्तर कट कर लिया। टॉप पार्ट को हमने अस्तर पे इस तरह से उल्टा रखना है और गले पे सिलाई लगा लेनी है। ये हमने गले में सिलाई लगा ली है। अब जो एक्स्ट्रा पार्ट है गले वाला, उसको हमें कट करके हटा देना है और गले पे जो वी शेप वाला मार्किंग है, उस पर एक कट लगा लेना है, जिससे कि हमारा आराम से फोल्ड हो जाएगा फैब्रिक। तो यहाँ पे हम इसको कट करके निकाल देंगे और यहाँ पे कट लगा लेंगे एक। अब हमें इसको सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद हमें इसके चारों तरफ़ से स्टिचिंग लगा लेनी है, गले पे लगा लेंगे और चारों तरफ़ से स्टिचिंग लगा लेंगे। स्टिचिंग लगाने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा पार्ट है हमारा अस्तर का, उसको हम कट करके हटा देंगे। तो इसी तरह से दोनों पार्ट हमें रेडी कर लेने हैं। और ये अस्तर वाले पार्ट है जो उसकी कटिंग थी, स्ट्रिप थी कटी हुई नीचे की, उसको मैंने इस यहाँ पे जॉइंट कर लिया है। और अस्तर भी हमारे जो जॉर्जेट वाला फैब्रिक था वो फोर पार्ट्स थे, तो उनको भी मैंने इस तरह से बीच में से जॉइंट करके दो पार्ट कर लिए हैं, एक फ्रंट के लिए, एक बैक के लिए। अब हम यहाँ पे दोनों पार्ट्स हमारे टॉप पार्ट के रेडी हो चुके हैं, तो यहाँ हम उनके शोल्डर अटैच कर लेंगे। दोनों शोल्डर हम अटैच कर लेंगे। तो ये शोल्डर अटैच कर लिए हैं हमने। अब अपनी स्लीव्स लेने लेंगे। इसमें मैं कोई भी लेस वगैरह का यूज़ नहीं कर रही हूँ। स्लीव्स को हम सिंपल तरीके से आगे से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हम अपने टॉप पार्ट में इसको दोनों स्लीव्स को अटैच कर लेंगे। इस तरह से रखते हुए हम, और यहाँ हमने दोनों स्लीव्स अटैच कर ली हैं। अब हमें बीच से इसको फोल्ड करना है टॉप पार्ट को, और जहाँ से फोल्डेड वाला पार्ट है वहाँ से फोर इंच पे इस तरह से इंची टेप रखते हुए मार्किंग करना है और फोर इंच की लेंथ पे भी मार्किंग करना है। और यहाँ पे इसी तरह हमें दूसरी साइड भी मार्किंग कर लेंगे। तो ये हमने फ्रंट पे प्लेट डाली है, इसी तरह हमें बैक वाले पार्ट पे भी प्लेट डाल लेंगे दो।
और आगे पीछे दोनों तरफ़ हम प्लेटें डाल लेंगे, इसमें स्टिचिंग लगा लेंगे। तो इस तरह से हम इसको मिलाते हुए दोनों तरफ़ हमारे निशान लग जाएँगे प्लेट के। तो ये देख सकते हैं दोनों साइड हमारे निशान लग चुके हैं। अब हम इसमें नीचे से थोड़ा एक्स्ट्रा पार्ट लेते हुए प्लेट किस तरह प्लेटें डालते हैं आपको तो पता ही होगा। नीचे से हमें extra half inch extra part लेना है, ऊपर से एकदम से हमें ख़त्म करना है। तो इस तरह से हम चारों प्लेटें डाल लेंगे। ये दोनों प्लेटें, दो प्लेट हमने आगे डाल ली हैं, दो प्लेट हम पीछे भी डाल लेंगे। प्लेटों को डालने से हमारी जो ऊपर के टॉप पार्ट की है, जो फिटिंग बहुत ही अच्छी आएगी। तो ये हमने दोनों साइड से प्लेटें डाल ली हैं। अब हमें जो अस्तर वाला पार्ट है, उसको नीचे से फोल्ड कर लेना है, दोनों पार्ट को, फ्रंट बैक वाले को। तो ये दोनों पार्ट हमने फोल्ड कर लिए हैं अस्तर वाले पार्ट को। अब जॉर्जेट वाले पार्ट में हमें दोनों को स्टिच कर देना है। जो हमारे नीचे के घेरे हैं, अस्तर वाला और जॉर्जेट वाला, दोनों को हमें आपस में स्टिच कर लेना है कमर वाले पार्ट से। तो ये कमर वाले पार्ट से मैंने इसको स्टिच कर लिया है। अब हमें इसमें जो हमारा टॉप वाला पार्ट है उसमें रखते हुए हमें इसमें सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ हम रखते हुए इसमें सिलाई लगाते जाएँगे। अब टॉप वाले पार्ट को हमें अस्तर जॉर्जेट वाले पार्ट में, नीचे घेरे वाले पार्ट में इस तरह रखते हुए आपस में जॉइंट कर लेना है। अंदर की साइड हमें सीधी साइड रखनी है और अस्तर वाले और उस जॉर्जेट वाले पार्ट को दोनों को हमें अच्छे से रखना है, जिससे कि उसमें कहीं झोल वगैरह नहीं आए। तो आराम से हमें सेट करते हुए इसमें सिलाई लगा लेना है। तो ये हमने सिलाई लगा ली है। एक पार्ट हमारा अटैच हो चुका है, दूसरा भी हम अटैच कर लेंगे। तो ये दोनों पार्ट हमने अटैच कर लिए हैं। अब इस तरह से मैंने फ्रंट वाला पार्ट, जो आगे वाला पार्ट है हमारा, उसको इस तरह से सीधा रखा है और यहाँ पे एट इंच पे हम यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे। एट इंच पे यहाँ पे हम मार्किंग कर लेंगे। अब जो हमने ढाई मीटर फैब्रिक ऊपर पल्लू के लिए बनाने के लिए रखा था, उसको हमें इस तरह से जहाँ से हमने एट इंच पे मार्किंग की है, यहाँ पे रखना है और इस तरह से प्लेटें डालना है। ऊपर की साइड हम प्लेट डालेंगे, जिधर की साइड हमारा टॉप पार्ट है उधर ऊपर की साइड हमें इस तरह से प्लेटेड बनाते हुए इसको पिन अप कर लेना है। तो यहाँ पे हम पिन अप कर लेंगे। जिधर जो हमारा अंदर का घेरा है उधर की साइड हमें पल्लू का मुंह रखना है और इधर की साइड एंडिंग रखनी है, ध्यान रखें आप। तो ये हमारा इस तरह से हम ओवरलेप जो हमारा पल्लू है उसकी हम प्लेटें डाल लेंगे। आप चाहें तो पल्लू की जो चौड़ाई है कम रख सकते हैं, मैंने पूरी ही रखी है जितनी इसकी चौड़ाई थी। तो इस तरह से हमने प्लेटें डाल ली हैं। अब दूसरा पार्ट है जो हमारा सेकंड पार्ट है, बैक वाला तो उसको हम इस तरह से रखेंगे, स्लिप से आपस में जॉइंट करेंगे और यहाँ पे हम कमर वाले पार्ट को कमर वाले पार्ट पे मिलाते हुए अस्तर और जॉर्जेट वाले फैब्रिक को दोनों को इसके ऊपर रखते हुए आपस में साइड से फिर इसमें पिनअप, आप चाहे तो पिनअप कर सकते हैं, वरना ऐसे ही अटैच कर सकते हैं। तो दोनों साइड से हम इसमें सिलाई लगा लेंगे इधर से और इधर साइड से भी दोनों को चारों लेयर को मिलाते हुए हम stitching मैंने यहाँ पे लगा ली है, देख सकते हैं आप। तो इस तरह से ये हमारी रेडी हो चुकी है। इसमें हम नीचे अभी हमें पीको करवानी बाकी है, तो पीको करवाने के बाद हम आपको बताएंगे। और ये हमारा बैक वाला गला है, तो कुछ इस तरह से ये देखने में जितनी सुंदर है, बनाने में उतनी ही आसान है फ्रेंड्स। तो इस तरह से हमारी बन के रेडी हो चुकी है। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग पल्लू में टसल्स वगैरह या कोई हैवी लेस वगैरह लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। मैंने ये सिंपल ही रखी है। तो आपको ये ड्रेस कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड्स। एक बार ज़रूर ट्राई करें इसे बनाना, बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल तरीके से ये बन जाती है। और आप अगर आप फैब्रिक कम यूज़ करना चाहते हैं तो कम भी कर सकते हैं। और ये मैंने इस तरह से बेल्ट बनाई है। तो ये हमारी ड्रेस का फाइनल लुक देख सकते हैं आप। इस मैंने अभी ऊपर एक पिन लगा दी है। आप चाहें तो कोई भी कोई भी सो पीस वाला पिन होता है साड़ी में लगाने वाला, उसको ऊपर लगा सकते हैं। चाहे तो आप सिलाई भी ऊपर लगा सकते हैं और सो पीस के लिए ऊपर से कोई पिन लगा सकते हैं। तो ये है इसका फाइनल लुक, देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा इसका घेर आया है। मैंने पल्लू में अभी कुछ नहीं लगाया है, आगे मैं टसल्स वगैरह पल्लू में लगाऊंगी। तो ये देख सकते हैं इसका घेर काफ़ी बहुत ही ज़्यादा आया है क्योंकि डबल सर्कल हमने काटा हुआ था। ड्रेस आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड्स। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें। इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को
सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत।